फतेहबाद पहुचे हरियाना के पूर्वमंत्री और कॉंग्रेस के वरिष्ट निता अशोक अरोडा ने कहा कि आमादमी पार्टी को वहम हो गया है कि वो हरियाना में सरकार बना लेगी जबकि आमादमी पार्टी का यहां कोई जनाधार नहीं है यही वेहम दिल्ली में सरकार बनने के दोरान भी हुआ था तब हर्याना में सबी जगह आपकी जमानतें जब तो हो गई थी और आगे भी फिर से वही हाल होगा पूर्वमंत्री अशोक अरोडा 29 माई को फतेहाबाद की नई सब्जी मंडी में होने वाले विपक्ष आपके द्वार कारिक्षम की तैयारियों का जायजा लेने आये थे लाजनीति में द्वजात अंत्रगंदर दोई पक्ष हुआ करते हैं सब्सक्ता पक्ष की जुनवारी होती है कि वो लोगों से किये हुए जन हित्के वादे पूरे करें अच्छी शिक्षा मिले अच्छी तिकिस्टा मिले अच्छी शुरक्षा मिले की जिवाओं को रोजधार मिले, इसमी को भाळ मिले विकास के कारिये होש हो यह सप्ता पक्ष की जुम्मवारीहों कि और अगर सप्ता पक्स अपनी जुम्मवारीहो निभाने में विपल रहत्यinsky लोगों की आज की जो मुझोदा सरकार है वो हर मोर्चों नहीं लगता आज आहाम आजमी पालिटी का अर्याना में कोई स्वजूद नहीं है जब दिल्ली के अंदर इनकी सरकार बनीदी जब भी बहुत हुआता कि अर्याना में चुनाव लड़ेंगे नफ्टेगी नफ्टेगी नफ्ट है जिनको कॉंग्रस से या बीजेपी से टिकट की उमीद नहीं है ऐसे लोगों का स्थान नों जारे है अर्यवाज है